तो चलिए मित्रो अपने टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो हम निकल अधुरा छोड़ दिया था और टॉपिक क्या है असेक्शुल रिप्रोड़क्शन के टाइप पढ़ देत ठीक है आप लोग फीजन पढ़ेना इंपोटेंट है क्योंकि एंचियाटी का हर एक डाइग्राम कहानी है ठीक है धियान रखना है फीजन बढ़िंग फ्रैग्मेंटीशन रिजनरेशन थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना है कोई ज्यादा कॉशन इसके पूछने जाते हैं बात करते हैं जो इंपोटेंट है ठीक है जिसके एंचियाकी में डाइग्राम बड़े खूबसूरत बना रखें उसका explanation देखते हैं और वो है spore formation और आज की बस दोई टोपे करेंगे पहला spore formation और दूसरा vegetative propagation ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम सुरू करते हैं spore formation से spore formation का मतलब तो sporulation इसका दूसरा नम यहां इसे पढ़ने से पहले एक सब जानना जरूरी है कि gamit और spore क्या है यह बता दीजिए पहले ठीक है देखो वहिया gamit sexual reproduction में बनते हैं मियोशिस से बनते हैं spore asexual reproduction में बनते हैं ठीक है अंजी में और algae में उनमें बनते हैं spore और gamit कहां बनते हैं आप angiosperm जो advanced plant उनमें गैमिट बनते हैं जो sexual reproduction उनमें बनते हैं gamits भाई जो animal है जिनमें जो sexual reproduction उनमें बनते हैं gamits ठीक है तो द्यानना के एक थोड़ा सा इनके बीच का अंतर तो अब शुरू करते हैं spore से अब सुरू करते हैं what is spore relation देखो बाइस मैंने आपको बताया क्या एक छोटी सी बात कि देखो जब प्रकृती बनी थी तो यूनिसेल्लर से यह सब कभ होते हैं जब कंडिशन फैवरीबल बन जाए ठीक है तब होते हैं यह सारे स्पोर पोर बनना यह वह तो समसे पहले में टैपशी शुरू करते हैं जू स्पूरbacks इ silic में दे रखता धाता उन्हें देखो है जो कोुज हूंति हैं उनमेंघ्न सब्सक्राइबहों सब्सक्राइब की सब्सक्राइबहों करें अनने बहुत सब्सक्राइब तो शुकरते हैं से जू का मत्द्रों मॉटाइल ठीक है जो मूव करें और सुनो कोई चीजी मूव करते हैं जब उसके अंदर कोई डिवाइस हो और डिवाइस का इसमे फिलेची ला यह उती होते हैं Unicellular naked हम इसा आशाली से देख सकते हैं वह होते हैं जूचनल फोल ठीक जूस्पोर अब बात करते हैं यह बंती किस्म है यह बंती हैं फो लरीणे चल बडू तर देखना जू स्पोर बनते कहा हैं इंसाइड दा जू स्पोर एंजिया थिक सिर्फन बात मोटायल होते हैं इनमेर फिलेजिला होता है ठीक है इनमेर सेल वाल नहीं होता अधिक तर इसलिए एक सब्स उसके नेकड यूनी सेलर तो हमें दिख नहीं पाएगा ना इसको करेक्ट करना यू आगे चलते हैं कौन इडिया यह यह होता है और किसमें होता है फंगस में ठीक है क्योंकि पैंसी लिए इसका जो एक्जामपल है देशी से फंजी तो बात करते हैं कौन इडिया कि जू स्पोर में क्या था मोटायल था जू मिन्स मूव करने वाला मूव अब कौन इडियम यह है नॉन मोटाइल स्पोर्ट पहली बात नॉन मोटाइल स्पोर्ट किसमें बनते हैं पैंसीलियम में बनते हैं ठीक है अगली बात एक आपको जब डाइगराम आप देखेंगे तो आपको एक सब्द उसमें लिखा हुआ होगा और कॉनीडियो 4 क्या होता है ऐसी पेंशीलियम के अंदर यह होती है तो कौनेडियम फोर्स क्या होती है चैन और कौनस्टिक्षण अधिक और तिक और स्पेशल हाइफल ब्रांचिज देखो यह क्या है इसमें से ब्रांच नेकले नहीं यह ब्रांच नेकले नहीं एक सब मैंने बोला भी हाइफी इस सब्द को में एक ब्रांच जैन होती है उसका काम क्या होता है इस अगां को Say को मर्री के है प्रिजेंटन में और सुर्ण हो जाएगा- कौन ऋडिय 메 약म और ब्रस्ट हो जाएंगे और एन्वार्मेंट में क्या पहुंच आएगा कॉनिडिया आजाएगा शूटिबल कंडिशन उसको मिलेगी और कॉनिडियों जो कॉनिडिया है वो जर्मिट करना शुरू कर देंगे तो क्या बन गया फिर पैंसिलिम बन गया ठीक है इस बात को आप ध से टाइम लिमीटेड है इसलिए मेरे को करना पड़ा तो जल्दे के तो सुनिए गैमूल्स गैमूल्स क्या क्लस्ट्रॉप सैस्स गुच्छा यह सैस्स का गुच्छा इसके चार्तव क्या होता है तो अब अन्फैवलियू कंडिशन से बचाना है तो तो तक होईगा इनके उपर सिंपल सी बात है होना मंगता है इसलिए अब फैवलियू कंडिशन आगे ब्रश्ट हो जाएगा यह कहां यह गैमूल्स पाएके समझाते हैं स्पंज में स्पंज बहुती सिंपल और्गनिजम होते हैं अधिक तरी कहां पाए जाते हैं पानी कंदर फ्रेश वाटर में फिञें यह जैमूल्स अब देखिए परकरतीने चीजों को कैसे बनाया है किस प्रकास यह रचा है आप चीजों को थोड़iko समझे यह रटने का विज्धान नहीं सोचने का विज्धाने कैसे हो रहा है खुद से सोचो चीज, कैसे बन रहे हैं परकरती में यह झान तो देक वेजीटेटिव, वेजीटेशन, वनस्पती, प्रॉपगेशन में इसे उत्थान बढ़ना ठीक है? अब शुरू करते हैं, देखो, एक ऐसा असेक्शल रिप्रोडेक्शन प्लांट के अंदर, जहां पे जो प्लांट का वेजीटेटिव पार्ट होता है ना, वेजीटेटिव पार्ट के लो, वेजीटेटिव प्रोपेग्यूल के लो, उनसे क्या बने प्लांट बन जाए पूरा, कमाल की बात बहिया, क्या विज्ञान है, है ना, अब देखो, वेजीटेटिव पार्ट का वता प्लांट के अंदर, स्टेम, रूट, लीफ, यहोते बहिया, है ना, यह सब समझमा है, कैसा, एक नंबल कोई पूछा बता देंगे, the type of reproduction, the type of asexual reproduction in plant, in which new plants are found from the vegetative part, such as stem, root and leaves, खा लेगा, काता, अब सुमो, बहिया, यह किसमे होता, commonly, angiosperm होता, angiosperm क्या होते है, जो flower, advanced plant, जो flower, जो flower, जिन में flower होता, वो angiosperm होता है, अब बात करेंगे, stem root leaf की, इनमें है, क्या, कैसे बनेगा, तो सबसे पहला example ले लेता हूँ, मैं underground stem, ठीक है, प्रत्वी के अंदर, ठीक है, soil के अंदर, मेरे भाई, stem के पास एक खास activity है, और हो क्या, Mary stem ability, यह जो Mary stem वाली ability है, उसके अंदर, इनमें cell division तेजी से होता है, और यह आगे गरो करते हैं, इसलिए underground stem में छमता है, नया plant बनाने, क्या, हम लोग करते हैं, कि यार, कोई plant अपने आप हो गया, ठीक है, आप आलू रखे थे, भाई साब, उसे थोड़ा monster मिला, अपने आप start हो गया, ठीक है, क्योंकि वो गया underground stem, उसमें क्या, Mary stematic ability, तो चलिए सबसे पहला है, इसमें ही कहते हैं, उसमें देखते हैं, कि underground stem का कौन सा पार्ट, तो पहली नमबर को मैं लिखा, bulbs, ठीक है, bulbs, ऐसा होगा है, प्याज और garlic, दोनों आप देखें, सन्रचना तो ऐसे होती है, बल्ब की तरह है, इन दोनों के अंदर पाए जाते हैं, बल्ब, और बल्ब के, यह है underground stem, अपने लोगों धर्तिम बूते हैं नाम को, ठीक है, उस स्टार्ट को दाते हैं, क्योंकि उनके अंदर मेश्टे में ability, बल्ब के अंतर, ओनीन बनना garlic बनना सुरू, दूसे नमबर पर ट्यूबर, ट्यूबर या eyes, ठीक है, पटाटों में, आलू में रखा है आपके टोकरी में, तो होगा क्या, भाई, वो जो आलू है, उसके अंदर store food है, food होगा उसका, कोई चीज़ आगे कब बढ़ते हैं, जब फूर हो, आप आगे कब बढ़ेंगे, जब खाने को कुछ हो, energy हो शरीर में, ठीक है, तो ट्यूबर के अंदर क्या है, storage of food, ट्यूबर केंता, वो एडवेंटी से बर्स को, आईज को, ट्यूबर को क्या देगा, ट्यूबर क्या देगा, उनको, एडवेंटी से आईज को, फूर देगा, और बहां से ही, start हो जाएगा, पटाटू का, प्लांट बनना, कमाल की चीज है, बात करते हैं राइजों की, ठीक है, एसी कटे कटे से होते हैं वो है राइजों, बनाना बनाना देखा आपने, बनाना घरमरेंट, ळदि जेखिए है, बजारा बली, वो सब क्या है, सारक सार राइजों में हैं, अंडर गरॉंBob सब्सुमें है, और ऐसम में आंदर होते हैं ओक है, आप आप कहेंगी बन नीचे आपको राइजुम मिलेगा ऐसा ठीक है अब बात करें सकर के पुदीना पुदीना मुस्कर होता है मान के चलिए यह है पुदीना यह है तो यह उसकी जड़ तो यह जो यह जड़ उसकी तो यहां से एक ऐसी आपको यह लाइन सा देखा यह है सकर भाई इसे शूटबल कंडिशन में यह सोयल डेंप हुआ मौस्टर मिला फूर्ड वूर्स मिला यहां से एक नया को दीना बनना सुरू अब बात करते हैं एरियल स्टेम के मैंने पिछली लेक्चर में बता था एक लेक्चर में कि देखो अगर मनुष्य सुगर को कैन बोना बंद कर तो नष्ट हो जाए कारण क्या है क्योंकि मित्रो अब उसको समझें ना आपको लोग से देखो सुगर कें क्या एरियल स्टेम एरिया तो देखो आपने देखा है पंगो देखा है ठीक है पोरी पोरी देखा होगा आपने यहां पे ऐसा लाइन से किचा होता है नीश एक ला पता जब किसान करते क्या है इनको चोट चोटी पंगो काटेंगे ऐसी पोरी काटेंगे और सोयल में दाबते चले जाएंगे ठीक है तो होगा क्या यह जो बड़ है न मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी भाईया जहां से स्टार्ट होना शुरू प्लांट सिम्ट अगे बाद स इसमें हम दो चीज़ लेते हैं ऑप्सेट और रणर ऑप्सेट क्या होता है ऑप्सेट अब डाइग्राम देखें ठीक है जलकुम्भी देखें आपने नालो में ठीक है वो यह उसमें होता ऑप्सेट वाटल हाइसें इक और इसको हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में लेकिन यहां जान लो यह है एक इक और निया ठीक है एक और यह है दूश इक और निया इसके बीच में आपको दिख्राइब अप्सेट आप जितना इसे काटेंगे इतना इक और जलकुम्भी बनना स्टार्ट नश्टी नहीं होता कभी भी हाई पावर रिजनरेशन पावर अब रंडरंग देखेंगे और जैलिस ग्रास देखिया ओपर होती है सब एडल स्टेम ठीक है एक से दूशी दूशी सिर्थी ऐसे जुड़ी होती है बिल्कुल आपको इसे गूत की रखती है ठीक है तो इसे ज़गे से तोड़के उसको रंडर को दूश जगे लगा दो सो है और इंपोर्टेंट क्या लीफ लीफ आप यह बताई वेजिटितिक प्रोक्वेशन लीफ का एक्जांपल बताओ एल पीम के दोज़र्टेर में पूछा है और ब्राइव फिलम तो बहुत कॉमन है यह पूछे ते उसमें ठीक है तो ध्यान रखना है कब के ए बे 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 सार एक्जम्पल आप ध्यान रखना देखो एंचाट का पेज पलतेंगे आपको एसा एक स्ट्रक्चर में लेगा ठीक है लेफ का स्ट्रक्चर आपको इसकी बॉंडरी पर यहां पर यहां पर ऐसी सम्रचना मिलेंगे भाई साब यह होती है एडवेंटेटियस बड्स aipotent होते बहुत जादा प्राओ फिल्म हुआ केलंची हुआ एडियंटम वह बेगोनिया लीफ के ऊपर यहां बढ़ है जैसे लीफ तूटके नीचे गिरी सॉईल में मिली नया ब्राओ फिलम प्रिक्रति ने प्लांच के लिए यहां से बनाया है ए ना भास बात बहुत ही महत्पूंद द्यानकन लीट से बात करें रूट कहां से रूट में कहां से क्या रूट बना सकता है पौदा हम क्या करते हैं बहुत बार बहुत सारे प्लांट की रूट लगा देते हैं उनसे वह शुरू हो जाता है स्वीट पटाटो सकरगंदी बाई साब रूट से खुदी रूट है उससे नया प्लान शुरू आप बात करें डलबर्जिया डलबर्जिया सीसम आप जाते हैं रूट चे अब देखो एक आपको मैं छोटी सी बात बताऊँगा जान देना रूट के बात देखना है तुघ के बादे थोड़ी वालना तुम रोग दो आलगेरोड होते हैं टैप रूट और एडवर्धूर्ट हम यह रूट काहां से बंती है रेटेगल से में बनती ही वो किसी पार्ट के किसी भी इता है कर निकलती है यह इत TAKE क्या हुत यह अधिया है यहां से देखो फृपट आपर देखा वोगा बहुत सारी पॉथ यह दाइकॉर्टम बनता है यह प्रत्वी के बहुत अंदर तक जाता है यह जाला दीप नहीं जाता लंबे समय तक टैप रूट रहता है और यह जल्दीना स्टोधा एडवेंटिस रूट्स मित्रो इस रूट के अंदर मित्रोर पावर होती है जो कि प्लाट के किसी पार्ड के साथ बनता लेकिन इसके पास महित्यमेटिक टीशू नहीं है यह करता क्या है यह बनाता है यह बनाता एडवेंटिस बर्स जब बनती इस चीज़े जब निकलती है जैसे बात करऊ आपको गवावा, कैप रूट है बाई सब हो जाता है, रूट से हो जाता है, ठीक है, सीड ना हो तो यहां से स्टार्ट हो जाएगा उसका बनना, अंतिम माथ करते हैं बुलबिल, ठीक है, बुलबिल क्या होता, अगय हुवग पाइनेपल दे, अनानास देखा आपने, ऐसा, ठीक है, आप उसको धहीं से देखा हैं, तो वो जो अनानास है, या अगय है, ऐसा चोड़ एसा, ठीक है, उसका फल देखना, उसके अंदर आपने देखे, बुलबिल, उसको कहते हैं, बुलबिल, यह मल्टी-Cellular लिज़ जी बर्श होती हैं उस के इंदर और आपको बता बर्श क्या करता है इसमें पर शेल डिविजन बढ़एगा उस कंदर जो मेश्टमेटिक टिशू यह था फोकस रखनें अपने मांड को और विज्यान है आप अपने आप से पूछो खुद से सूच के देखना चीज़ों को ठीक है तो आज के लिए इतना ही Have a wonderful day